नाम राशिद ज़हीर है और आप देख रहे हैं मेरा न्यूज़ चैनल जिसका नाम है news nine tv. बैंगलोर में मीटिंग है 24 पार्टी की 2024 के इलेक्शन को लेकर। सोनिया गांधी वहां पहुंच रही हैं। भारतीय जनता पार्टी एनडीए ने मजाक उड़ाई थी कि पटना में जो ये लोग इकट्ठे थे 17 का नाम दिया था, 15 ही हो पाए। अब 15 की जगह 8-9 और बढ़ गए। विपक्षियों का इतना मजबूत जमघटा, मैं बता दूं दर्शकों, शायद सन 77 से पहले जो जनता पार्टी की सरकार थी उससे भी ज्यादा बड़ी घटना इसको आप ले सकते हैं। अलग-अलग विचारधाराओं की सब पार्टियां इकट्ठा होकर के प्रधानमंत्री मोदी जी के खिलाफ या डेमोक्रेसी के पक्ष में जो खड़े हुए हैं, उससे लगता यह है कि 2024 में सोनिया गांधी की अगुवाई में लगभग 24 पार्टियां जो इकट्ठी हो गई हैं वो शायद भारतीय जनता पार्टी के उस सपने को चकनाचूर कर दे कि जिसमें वो 2024, 2029, 2034 में आने का सपना देखती है। अब इसके अंदर कितने ज़्यादा घटनाक्रम हो चुके हैं, पहले तो मैं पार्टी में ही बता दूं आपको। इसके अंदर दर्शकों जयंत चौधरी भी जा रहे हैं, अंदर अरविंद केजरीवाल भी जा रहे हैं, डीएमके भी जा, तमाम पार्टियां इकट्ठी हैं। बीआरएस जो तेलंगाना में कांग्रेस के साथ लड़ रही है, उसने थोड़ा सा पाला बदलते हुए उनके बेटे केटीआर जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी से मिल रहे हैं। इसी वजह से एनडीए यानी कि भारतीय जनता पार्टी का जो ये समूह है जो गठबंधन का, उसने भी अपनी जो है एक पार्टी अपने दिल्ली के एक होटल के अंदर बुलाई है। 9 वर्षों में पहली बार जरूरत इनको इसलिए पड़ गई कि चूंकि 23 जून में बिहार में नीतीश कुमार ने जो इकट्ठा कर दिया था, उसी दिन से भारतीय जनता पार्टी के अंदर ऊहापोह की स्थिति है। प्रधानमंत्री जी मध्य प्रदेश में लगभग धमकी के रूप में कह गए कि कार्रवाई होगी, एनसीपी को तोड़ कर रख दिया। 5 दिन बाद अजीत पवार उनके खेमे में डिप्टी सीएम बन गए। अब हालात ये हैं कि दर्शकों, यहां 24 पार्टियों का मामला है। अब ये डरने की स्थिति में तो नहीं है। अगर ये इकट्ठे होकर के कोई न्यूनतम कार्यक्रम बनाएंगे जैसे, और सीटों का बंटवारा हो जाता है और समझदारी से ये काम करते हैं, जहां प्रदेश में अखिलेश हो, ममता बनर्जी मजबूत हो, इनको अगुवाई करने का मौका दिया जाता है। खुद पीछे से केमिस्ट्री बना करके कहीं लड़ें कहीं नहीं लड़ें, इस तरह की अगर काम करते हैं तो यकीन जानिए भारतीय जनता पार्टी की हालात 2024 में बहुत ज़्यादा खराब होने वाली है। हालांकि इस गठबंधन के बनने से पहले सीएसडीएस एक बड़ा मजबूत और बड़ा प्रतिष्ठित सर्वे करती है, उसने कहा था अभी 3, 4, 5 महीने पहले कि अगर भारतीय जनता पार्टी सरकार में जाती तो 100 से 70 सीटों का नुकसान हो जाएगा, लगभग 70 का तो कहा था, यानी कि 330 में से 70 निकाल दी जाए तो 303 में से तो लगभग 240 बचती हैं। ऐसे समय में इनको कोई भी साझेदार नहीं मिलेगा। लेकिन अब गठबंधन इकट्ठा हो गया है, ये लोग इकट्ठे हो गए। अब इनके सामने कैसी बात रखी जाती है कि प्रधानमंत्री जी के सामने कौन, ये चाहते हैं कोई नेता घोषित कर दिया जाए। अकलमंद अगर हैं तो कह दें प्रधानमंत्री जी के सामने लोकतंत्र, उस लोकतंत्र की बात करें जिसको दबाने के बाद पूरी दुनिया के अखबारात कर रहे हैं, संस्थाओं के माध्यम से, से जिनका गला घोट दिया जा रहा है, ईडी को और सीबीआई को टूल बना करके चिराग पासवान हो और तेजस्वी यादव हो, मांझी हो और जो अजीत पवार हो, सबको डराया धमकाया जा रहा है।
दर्शकों, बात इतनी है कि ये इकट्ठा हुए हैं। सोनिया गांधी 2024 के इलेक्शन के मद्देनजर खुद वहां पहुंच गई हैं, संभव है उनको भी चेयरमैन बना दिया जाए। मैं आपको एक बात बता दूं पर्सनल, पांच महीने पहले मैं कुछ आकलन कर रहा था और मैं सोच रहा था कि अगला प्रधानमंत्री कौन, किसी वजह से कुछ काम किया मैंने, उसमें पता चला सोनिया गांधी का नाम मेरे मुंह से निकला। हालांकि ये संभव नहीं है, विदेशी मूल के ऊपर किस कदर से पोजीशन खराब होती है आप पहले देख चुके हैं। rahul gandhi अवेलेबल हैं, लेकिन rahul gandhi का जिस तरह से निरस्त्रीकरण कर दिया गया है, कल को देख लीजिए, आज शायद जो है कोर्ट के अंदर फैसला भी आ जाएगा, तो संभव है कि विपक्ष में से एक ऐसा मजबूत नेता निकल करके आ जाए। लेकिन बहरहाल विपक्ष की जो पोजीशन है बड़ी मजबूत है, बड़े हालात अच्छे हैं और भारतीय जनता पार्टी जब से 23 जून को पटना में हुई है तब से बहुत ज़्यादा परेशान है। जयंत चौधरी ने थोड़ी बार्गेनिंग की कोशिश की है, लेकिन वो भी जा रहे हैं। और मैं आपको जयंत चौधरी के बारे में बात अब बताता चलूं दर्शकों, इस आदमी के अंदर कभी-कभी चौधरी चरण सिंह की मुझे थोड़ी सी परछाई नजर आती है। अजीत सिंह का नाम नहीं ले रहा हूं मैं, मैं इनके दादा की बात कर रहा हूं। इसी तरह से ममता बनर्जी भी थोड़ी सी नर्म हुई हैं और इधर अखिलेश यादव हालांकि थोड़ा सा अलग चलने की कोशिश करते हैं, लेकिन इन लोगों ने अगर गठबंधन बना लिया तो बिहार और महाराष्ट्र में आपको बता ही चुका हूं बड़े हालात ख़राब हैं। हालांकि अजीत पवार वहां पहुंच गए, लेकिन वहां पे एक सर्वे आया है महाराष्ट्र में, सकाल ग्रुप का सर्वे, कि ये तीनों सैंतालीस परसेंट वोट ले रहे हैं महाविकास अघाड़ी, जबकि भारतीय जनता पार्टी शिंदे और अजीत पवार मिलने के बावजूद भी सैंतीस परसेंट से ऊपर नहीं पहुंच पा रहे हैं। इस सूरत में नौ दस परसेंट बड़ा ज़बरदस्त हो जाता है। ऐसे हालात में विपक्ष को भी फायदा पहुंच रहा है, लेकिन फिर भी ईडी और सीबीआई और तमाम इन चीज़ों को इकट्ठा करके डराया धमकाया जा रहा है। जो तेलंगाना के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका भी बारे में यही कहा जा रहा था कि इलेक्शन के बाद ये आ जाएंगे विपक्ष में, लेकिन अब उनकी बेटी को चूंकि ईडी के नोटिस आ गए और हाजिरी लगानी पड़ गई है, तो उनके बेटे भारतीय जनता पार्टी के नेता से मिलने लगे हैं। तो कहीं डराने की धमकाने की तमाम कोशिशें, लेकिन उसके बावजूद भी ज़मीनी हालात अच्छे नहीं है। बेंगलोर के अंदर ये जमघटा शायद भारत की तारीख का एक ऐसा जमघटा है दर्शकों के, जिसके अंदर पता चल जाएगा कि कांग्रेस लेड अगुवाई में अगर ये लोग इकट्ठे होकर इलेक्शन लड़ गए और इनके अंदर अकलमंदी रही, एक साथ ना, ना लड़ करके कहीं कहीं अलग और कहीं कहीं एक साथ अगर ये लोग आ गए तो वाकई भारतीय जनता पार्टी को दो सौ भी सीट पकड़नी मुश्किल बन जाएगी। तो बहुत बड़ी बात है। एनडीए भी अपनी बैठक कर रहा है, उधर rahul gandhi की सुनवाई चंद्रचूड़ साहब कर रहे हैं कि किस प्रकार का उनका जो है रिलीफ मिलनी चाहिए, रोक लगनी चाहिए, नहीं लगनी चाहिए। और इधर कल से अट्ठारह तारीख है, इनका भी तमाम जो है ये निकल कर आ जाएगा। जैसे इसका लब्बो लुआब निकल आ रहा, निकल कर आता है कि मीटिंग में क्या है, चूंकि देश के सारे बड़े अखबारों की खबर यही है कि ब-, बेंगलोर की मीटिंग में क्या हो रहा है। और भारतीय जनता पार्टी का खेमा सबसे ज़्यादा चार आंख करके इसी मीटिंग को देख रहा है। अरविंद केजरीवाल भी जो है नरम हो गए हैं और अखिलेश यादव भी नरम हो गए, ममता बनर्जी भी। सब लोगों को मालूम है कि अगर इस जहाज पर नहीं चढ़े तो लोकतंत्र खत्म होगा, इनकी पार्टियां भी खत्म हो जाएंगी और ये तुम्हारे हमारे चैनल भी खत्म हो जाएंगे, ऐसा लोगों का कहना है। आपको खबर कैसी लगी अपनी राय कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। दर्शकों, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। एक रिक्वेस्ट आपसे है, आप फेसबुक पर काफ़ी देखते हैं, शुक्रिया आपका, लेकिन यूट्यूब पर आप लोग नहीं देख पा रहे हैं। उसको जाइए news nine TV दबाइए, यूट्यूब पर जाकर बिना कोई स्पेस दिए न्यूज़ नाइन, नाइन अल्फ़ाबेट वाला नहीं, N I N E, news nine TV, इसको इकट्ठा करके लिख दीजिए, मेरा चैनल आ जाएगा। लिंक मैं डाल देता हूँ अपने उसमें। आप जो है प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, क्योंकि नेक्स्ट टाइम अच्छी किसी खबर के साथ आता हूँ मैं, जब हाजिर होऊंगा। और अगर आप घंटी का बटन भी दबा देंगे तो जब भी वीडियो अपलोड होगी आप तक पहुँच जाएगी। जय हिंद।